नमस्कार दोस्तों, जय श्री श्याम। मेरे एक व्यूवर्स हैं जिनने मेरे मोबाइल नंबर वाली सर्विस ले रखी है, उनका मुझे कॉल आया था। उन सर ने बताया था कि सर मैंने म्यूचुअल फंड की एक स्कीम में पैसा निवेश करा था 2018 में, लेकिन करंट टाइम में जब मैंने मेरी SIP कैंसिल करी तो मेरा पूरा पैसा वहां से रिडीम नहीं हो रहा है। सर ऐसा क्यों हो रहा है? ये कोई टेक्निकल एरर है या सर कोई ये दिक्कत परेशानी है, मुझसे कोई गलती हो रही है? तो देखो यहाँ पे हम बात करेंगे पहली चीज तो Tax Saving Fund की, जिसको हम बोलते हैं ELSS फंड्स। ठीक है, अब जो इस तरीके के फंड्स होते हैं ना, इनमें लॉकिंग पीरियड होता है 3 साल का। तो मोस्टली निवेशक को यही लगता है कि मेरा टारगेट है 5 साल का, 10 साल का, 15 साल का, मतलब 3 साल से ज्यादा साल के लिए मैं निवेश कर रहा हूं तो मुझे लॉकिंग पीरियड की कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। इजी मूवमेंट पे मेरा पैसा है, मैं यहाँ पे निवेश कर सकता हूं और फ्यूचर में अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट कर सकता हूं। तो ये कंप्लीट वीडियो वॉच करना एंड आपको ये भी पता पड़ेगा कि मेरे पोर्टफोलियो में आपको Tax Saving Fund क्यों नहीं दिखते हैं, मैं Tax Saving Fund को इतना नापसंद क्यों करता हूं, इन्वेस्ट क्यों नहीं करता हूं और आपको भी मना क्यों करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो पहली चीज तो क्या होती है, Tax Saving Fund है ना, इनकी सबसे बड़ी मुझे जो खराबी लगती है ना वो ये लगती है, कोई सी भी कंडीशन हो आप 3 साल से पहले अपना पैसा निकाल ही नहीं सकते। कोई भी कंडीशन हो, एक्स वाई जेड, चाहे हॉस्पिटल जैसी कोई कंडीशन बन जाए, कोई सी भी कंडीशन हो, यहां से आप पैसा विड्रॉ ही नहीं कर सकते हो। बस एक कंडीशन है, अगर जो निवेशक है उसकी डेथ हो जाती है तो ही क्या करते हैं, जो उनके यूनिट होते हैं शॉर्ट टर्म वाले 3 साल से पहले वो उनके नॉमिनी को ट्रांसफर करते हैं, फिर वो उसको इजी मूवमेंट पे विड्रॉ कर सकता है। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं आता है। लेकिन यहाँ पे बात आ रही है कि सर हमारा पूरा पैसा है, ठीक है, वो रिडीम नहीं हो रहा, बस थोड़ा बहुत पैसा रिडीम हो रहा है, उसकी क्या कंसेप्ट है। देखो कंसेप्ट सीधा सा है, क्या होता है, अगर हम Tax Saving Fund की बात करें ना तो मोस्टली निवेशक को ये लगता है कि सर लॉकिंग पीरियड 3 साल का है तो 3 साल तक तो मैं पैसा निकाल नहीं सकता, लेकिन सर मेरा टारगेट है 5 साल का, या मान लीजिए मेरा टारगेट है सर 10 साल का, तो क्या होगा, इजी मूवमेंट मेरा पैसा है मैं उसको विड्रॉ कर लूंगा, 10 साल बाद पूरा पैसा आ जाएगा। तो ये गलत कंसेप्ट है। अब गलत कंसेप्ट इसलिए है दोस्तों बिकॉज क्या होता है, मान लीजिए आपने 1000 रुपए की SIP कर, करी है किसी भी Tax Saving Fund के अंदर। अब मान लीजिए आपने SIP चलाई आपकी 2024 के अंदर, ठीक है, और आपका टारगेट है मेरी SIP में चलाऊंगा 2034 तक, ठीक है, मतलब 2034 तक मेरी SIP चलाऊंगा और 2034 जैसी आएगा मेरी SIP में कैंसिल करूंगा और मेरा पूरा की पूरा पैसा मैं क्या करूंगा, रिडीम करूंगा। तो आपका पैसा रिडीम नहीं हो पाएगा। वो इसलिए नहीं होगा बिकॉज क्या होता है, म्यूचुअल फंड के अंदर जो लॉकिंग पीरियड वाली स्कीम होती है ना, इसमें शॉर्ट टर्म के जो यूनिट होते हैं ना वो आपके लॉक हो जाते हैं। वो कैसे हो जाते हैं, अब आपको ये हो रहा होगा कि सर 2024 से 2025, 2025 से 2026, 1 2 3, 2027, मतलब क्या होगा सर 2024 से 25, 25 से 26, 26 से 27, मतलब मेरे जो 3 साल के यूनिट थे ये शॉर्ट टर्म के थे, मेरा शॉर्ट टर्म का टाइम पीरियड खत्म हो गया। अब क्या होगा, जैसे 2027 के बाद के आगे जितने भी ईयर आएंगे वो लॉन्ग टर्म के होंगे। तो ये कंसेप्ट गलत है। गलत इसलिए है बिकॉज क्या होता है, म्यूचुअल फंड में जिस दिन आप आपकी SIP कैंसिल करोगे उसके ठीक पहले के तीन साल में आपने जितना भी निवेश करा है वो आपके यूनिट कौन से होंगे, लॉकिंग पीरियड वाले। अब यहाँ पे 2034 में आप आपकी SIP कैंसिल कर रहे हो तो 2034 से ठीक पहले देखोगे तो 2031 से लेके 2034 तक का जितना भी इन्वेस्टमेंट है वो आपके कहलाएंगे लॉकिंग पीरियड वाले शॉर्ट टर्म के यूनिट। कैसे कहलाएंगे देखो, 2034 से 2033, 2033 से 2032, 2032 से 2031, कितने साल हो गए, तीन साल हो गए। अब ये तीन साल में आपने जितना भी पैसा निवेश करा है एक हजार की SIP के हिसाब से आपको जितने भी यूनिट अलॉट हुए ना, ये यूनिट है आपके लॉकिंग पीरियड वाले, ठीक है, बिकॉज हमारा फंड है Tax Saving Fund, तीन साल का पैसा लॉक होता है, तीन साल से पहले पैसा नहीं निकाल पाते। इसलिए क्या होगा, 2031 से 34 तक हमने जितना भी पैसा निवेश करा है, जितने भी हमको यूनिट मिले हैं, वो पैसा लॉक हो जाएगा, आप उसको रिडीम नहीं कर पाओगे। आप सिर्फ जो रिडीम कर पाओगे वो 2024 से लेके 2031 तक का जितना भी पैसा है, 2030 तक का जितना भी पैसा है, जितने भी यूनिट है सिर्फ वही रिडीम कर पाओगे। तो यहाँ पे कंसेप्ट आपके समझ में आ गया होगा कि म्यूचुअल फंड के अंदर जो टैक्स सेविंग स्कीम होती है, जब हमारा गोल कंप्लीट हो जाता है, जब हम पैसा रिडीम करते हैं तो पूरा पैसा रिडीम क्यों नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको साफ साफ बता दूं, यहाँ पे जो कार्रवाई होती है सिर्फ SIP में होती है। अगर आपने लमसम कर रखा है तो लमसम में किसी प्रकार की दिक्कत परेशानी नहीं होती है, बिकॉज लमसम हम सिर्फ बड़े अमाउंट से करते हैं और एक दो बार करते हैं। लेकिन क्या होता है, SIP मंथली हम पे करते हैं, उसमें लॉन्ग टर्म के यूनिट भी होते हैं, शॉर्ट टर्म के यूनिट भी होते हैं, इसलिए यहाँ पे क्या होता है, लॉकिंग पीरियड वाली कंडीशन आपको देखने को बनती है। तो बात आती है कि सर अगर ऐसी कंडीशन हो गई है तो अब हमको क्या करना चाहिए। तो देखो, पहली चीज तो यहाँ पे भी दो कंडीशन निकलती है। पहली चीज तो क्या है, जैसे आपने 2024 में SIP कराई थी, अब आपका टारगेट था कि मुझे 2034 के अंदर किसी भी सूरत में पैसा चाहिए, तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, 2034 का इंतजार नहीं करना चाहिए, आपको 2031 के अंदर आपको आपकी SIP है वो कैंसिल कर देनी चाहिए। पैसों को रिडीम नहीं करना है। लेकिन आपको पैसा रिडीम कब करना है, पैसा रिडीम करना है 2034 के लास्ट में दिसंबर वाले महीने में, जिससे क्या होगा, आपका जितना भी इन्वेस्टमेंट है 2024 से लेके 2034 तक का, वो सारे यूनिट हो जाएंगे आपके लॉन्ग टर्म के। वो क्यों हो जाएंगे, बिकॉज आपने SIP कैंसिल कर दी थी आपकी 2031 के अंदर, तो सारे यूनिट आपके लॉन्ग टर्म के हो जाएंगे, जो लॉकिंग पीरियड वाला सीन है वो खत्म हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर क्या इजी मूवमेंट पे आपका पैसा पूरा की पूरा रिडीम हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए सर मैंने तो ऐसा करा नहीं, 2024 में SIP कराई थी, 2034 आ चुका है, जैसा सर ने बताया 2018 में निवेश करा था और 2024 के अंदर अब मैं रिडीम कर रहा हूं तो नहीं हो रहा है, तो सर उस कंडीशन में क्या करना है। चलिए सर की कंडीशन ही बताता हूं। 2018 में सर ने निवेश करा था, 2024 में सर का टारगेट था कि मेरा पैसा मैं रिडीम करूंगा, कैंसिल करूंगा। अब आपके जो यूनिट है वो फंस गए, तो उसको निकालने का एक ही तरीका है, आपने 2024 के अंदर आपकी SIP तो कैंसिल कर ही दी है, एंड जितने भी लॉकिंग पीरियड वाले आपके जितना भी लॉक वाला यूनिट था वो आपका लॉक हो चुका है, बाकी पैसा रिडीम हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे तीन साल का और वेट करना पड़ेगा, मतलब 2024 से 2025, 2025 से 2026, 2026 से 2027, मतलब 2027 में 2027 के लास्ट मोमेंट पे जब आप आपका पैसा रिडीम करोगे तो ये तीन साल का जो आपका पैसा फंसा हुआ था, ठीक है, वो पैसा भी आपका रिडीम हो जाएगा। तो क्या होता है यहाँ पे यही दिक्कत परेशानी आती है, जो टैक्स सेविंग फंड होते हैं काफी ज्यादा ये उलझे हुए होते हैं, निवेशक का पैसा है काफी ज्यादा ये होल्ड करके रखते हैं। बिकॉज क्या होता है ये, इसलिए मुझे कंसेप्ट अच्छा नहीं लगता है और यहाँ पे मैं इसलिए निवेश नहीं करता हूँ और टैक्स सेविंग फंड में आपको भी मना करता हूँ कि यहाँ पे निवेश मत करो, उसमें आपकी भलाई है। बिकॉज क्या है, अगर आप SIP करोगे तो कहीं ना कहीं आप फंस जाओगे, लेकिन अगर आप लमसम करना चाहते हो तो लमसम कर सकते हो, जिससे आपको किसी प्रकार की दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों, जय श्री राधे।